तार चुराने वाले शातिर चोरों को गिरफतार किया है जिनके कबजे से तीन कुंटल बिजली तार अलुमीनियम धातू से बना एक तमंचा और एक चाकू बरामत हुआ है और इनके कबजे से बिजली का तार को काटने वाला कटर और एक चार पहिया वाहन भी बरामत हुआ है आपको बता दे कि अमरोहा जनपत के विजली विभाग में तनात एक इंजीनियर ने विजली के खंबो से तार चोरी होने की शिकायद दर्च कराई थी सरकारी इंजीनियर की शिकायत के बाद हसनपूर कोतवाली पुलिस का तार चुराने वाले गिरोहों के सदस्यों को गिरफतार करने की कोशिशों में जुट गई और हासनपूर पुलिस को इस दोरान बिजली का तार चुराने वाले गिरुखू के सदस्यों को पकड़ने में कामयाभी मिल गई कर चुरान भां कीजा रही था और इनको ठोटा हाथी जब उनोने रोपने की कोशिच तो उनके रगी बदमाते जो जनोने पुलिस पार्टी पर फइयर क्या भागने की कोशिच ति तो पुलिस पार्टी द्वारा उनकी धेराबंदी करके उनको पकड़ लिया और जब सोटा हाथी की तलाशी ली तो इसमें से विजली भी बाकर लगए पीन कुनिटल हाथ कटा हुआ था वे मिला और दो इनके पास से केंची नुमा जो कटर हैं वो इनसे बरामद हुए जो अक्सरतार को काटने में यूज होते हैं वसाथ ही इन कर्मपार लिए जिसकी कबारी को कही बेचते नहीं है पाया गया cousसा और इनके बाकी जो साती है यह था कहां पे बेचते थे और बाकी नहीं १ार्ज हिडोन उपखंड में खेडा विद्यूत गरेड के मंदीर पर विद्यूत कर्मियों द्वारा अन कूट पर साधी वित्रण की गई विद्यूत गरेड खेडा के कनिस्त अभियंता मुनी राच मिना हेमरेड़